नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का फिर से एक और नई और बहुत ही महत्वपूर्ण आंगनबाड़ी की बड़ी खबर की वीडियो में। बहनों, आज की इस वीडियो में आप सभी को पता लगेगा कि प्रदेश के आंगनबाड़ी केंद्र पर मिल रही सेवाओं की किस प्रकार से जांच होने वाली है और इस चरण में जो भी सौ आंगनबाड़ी केंद्रों को चयनित किया गया है, यानी जिनको भी चयन मुक्त किया गया है, वह किस कारण से चयन मुक्त हुई हैं। अगर आप भी एक आंगनबाड़ी सेविका या आंगनबाड़ी वर्कर हैं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर कर दीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम यह जानते हैं कि यह आंगनबाड़ी बहनों के लिए खबर किसके लिए जारी की गई है। यहाँ से जो खबर निकल रही है ये उत्तर प्रदेश आंगनबाड़ी बहनों के लिए है, लेकिन आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, जिसके अनुसार आपको पता लग जाएगा कि निरीक्षण के दौरान आंगनबाड़ी बहनों पे कौन सी अनियमितता पाई जाती है, जिसके अनुसार वो अपने आंगनबाड़ी केंद्र से चयनित हो जाती हैं। यहाँ पे इस खबर का शीर्षक पढ़ेंगे तो लिखा गया है, आंगनबाड़ी केंद्र पर मिल रही सेवाओं की होगी जांच, पहले चरण में कई जिला के सौ से भी अधिक केंद्र चयनित। यानी पहले चरण में आंगनबाड़ी केंद्रों को चयनित कर दिया गया है। इस प्रकार से जो लिखा गया था, हम आइए इस पूरे खबर को पढ़ते हैं और समझाते हैं कि किस प्रकार से आप सभी को कार्य करना होता है और कैसे आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका बहनें चयनित हो जा रही हैं। यहाँ पे देखिए लिखा गया है, आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को शासन द्वारा चलाई जा रही योजनाओं पर पोस्ट राजेंद्र सिंह द्वारा विश्वविद्यालय द्वारा अध्ययन किया जाएगा। इसमें बच्चों को केंद्र पर मिलने वाले पोषाहार, आहार, खेलकूद, शिक्षा और स्वास्थ्य संबंधित सेवाओं की जांच की जाएगी। साथ ही इन योजनाओं में बच्चों के कितने फायदे हो रही हैं, इस पर भी अध्ययन किया जाएगा। अध्ययन करने के बाद इसका रिपोर्ट राज्यपाल को भेजा जाएगा। यहाँ देखिए, इस जो यहाँ पे निरीक्षण किया जा रहा है, जो पहले चरण में जो जानकारी आ रही है सामने, इसके अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्र पे बच्चों को यहाँ पे पोषाहार आहार दिया जाएगा, खेलकूद में यहाँ पे जांच किया जाएगा, शिक्षा एवं स्वास्थ्य संबंधित जो जितनी भी जानकारी होगी वो लिया जाएगा और इसका जो पूरा रिपोर्ट होगा यानी पूरी जानकारी होगी उस राज्य के जो राज्यपाल होंगे उनको यहाँ पे सेंड किया जाएगा यानी भेज दिया जाएगा। इसके बाद लिखा गया है, प्रयागराज मंडल के चारों ओर प्रयागराज, कोरम्बास एवं प्रतिपन्न में फतेहपुर में चरणबद्ध तरीके से अध्ययन करने के लिए प्रथम चरण में सौ आंगनबाड़ी केंद्रों को चयनित किया गया। इनमें प्रयागराज के पैंतीस, प्रतापगढ़ के तीस और कौशिकगंज के पच्चीस और फतेहपुर के दस आंगनबाड़ी केंद्र शामिल हैं। यानी इतने केंद्र पर यह जो आश्वासन है यहाँ पे दिया गया है और निरीक्षण इसी केंद्र पे होने वाला है। इसमें विश्वविद्यालय की जिम्मेदारी होगी और कार्य की भागीदारी भी होगी। राजेंद्र सिंह ने कुलपति और अखिलेश कुमार सिंह ने बताया कि पहले चरण में विश्वविद्यालय द्वारा गोद लिए आंगनबाड़ी केंद्र का अध्ययन किया जाएगा। यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र का अध्ययन होगा, जिसके अनुसार उनको पता लग सकेगा कि आंगनबाड़ी केंद्र के जो बच्चे होते हैं, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, उनको किस प्रकार से शिक्षा दी जाए कि वो अधिक यहाँ पे प्रभावशाली रूप से कार्य कर सकें। इसके बाद देखिए लिखा गया है, अध्ययन में इन केंद्रों पर जांच की जाएगी और आंगनबाड़ी केंद्र में क्या सुविधाएं थी और वर्तमान में क्या सुविधाएं हैं और इन केंद्रों पर और क्या-क्या बेहतर किया जा सकता है, इसकी जो प्राप्ति होगी सामने आने वाली है। मतलब इस पूरे अध्ययन का एक ही फायदा होगा, जिसमें यह पता लग जाएगा कि जो बच्चे हैं, जो छोटे-छोटे बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने आते हैं, इन केंद्रों पर जब जांच होगा तो आंगनबाड़ी केंद्र में सुविधाएं पहले क्या थी, इसके बाद वर्तमान में क्या है और इसके बाद और भी क्या बेहतर किया जा सकता है। कुलपात यह कहना है कि चयनित किए गए आंगनबाड़ी केंद्रों में बाद में मंडल सभी जिला के आंगनबाड़ी केंद्रों का अध्ययन कार्य पूर्ण होने के बाद यह रिपोर्ट राज्यपाल को भेज दी जाएगी। इस प्रकार से आंगनबाड़ी केंद्रों का निरीक्षण किया जाएगा और जो पूरा रिपोर्ट होगा उस जिले के राज्यपाल को सेंड कर दी जाएगी, यानी भेज दिया जाएगा। इसके अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर सुधार किया जा सकता है कि और बेहतर आंगनबाड़ी केंद्रों को कैसे बनाया जाए, बच्चों को क्या पसंद आ रहा है, किस प्रकार से रखा जाए जिससे बच्चे काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ सके। यहाँ पे यह वीडियो आप सभी बहनों अपने आंगनबाड़ी सेंटर की आंगनबाड़ी सेविका और आंगनबाड़ी सहायिका वन पर शेयर कीजिएगा, जिसके अनुसार वो पता कर सके कि उत्तर प्रदेश की जो सरकार है ये ठीक कर रही है नहीं कर रही है, क्या आपके राज्य में भी ऐसा होना चाहिए। साथ ही आप जिस भी राज्य से यह वीडियो देख रही हैं कमेंट में अपने राज्य का नाम सेंड कीजिएगा और अपने प्रखंड का नाम भी सेंड कर सकती हैं। हम फिर से जरूर मिलेंगे एक और नई और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।